Hi everyone, इतने सालों की बाद, इतना बतानी के बाद, इतना समझाने के बाद भी मैंने देखा है कभी-कभी patients आते हैं मेरे पास कि मैदम उल्टे बच्ची को आप normal degree क्यों नी करा रहे हो इस पे इतने ही लोग इतने question पूछते हैं मुझे ऐसा लगता है कि मुझे वापिस से ये वीडियो बनाना चाहिए मेरा एक पहले वीडियो आज चुका है जो कि आप लोग ने बहुत like करा है तीन million से उपर उसके views है पर मुझे लगा हो काफी पुराना हो गया है शायद हो दब गया कहीं जाके कि इतने सारी वीडियो हो गए तो repeat एक वीडियो जरूरी था आपको बताने के लिए कि पहली बात कि बच्चा उल्टा होता क्यों है बेट में कब तक घुमता रहता है कब फिक्स होता है उल्टा क्यों हो जाता है क्या उसको हम सीधा कर सकते हैं ह वे इस सारी बाते आज हम इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं कर था हाए हम सिर female ज्यांने करें हम सिर्फ सीधे की बात करें हैं सिधा बच्चा लॉंगि तूडिनल लाही में है यह ऊठा बच्चा भी होता है हम उसकी बात नहीं कर रहें, बच्चा टेड़ा भी हो सकता है, हम उसकी बात नहीं कर रहें, हम बात करें, बच्चा सीधा है, यानि कि इसी लाइन में है, या तो सिर उपर है, पैर नीचे है, या फिर सिर नीचे है, पैर उपर है, जादा तर बच्चा gravity law को follow करता है, यानि कि gravity यानि कि जो नीचे हमारा earth का gravitational force है उसको follow करता है तो जो चीज heavy होती है body की वो नीचे आ जाती है जैसे आपको heavy suitcase लेके घुमेंगी आप उसको अराम से सिर पे थो ना रख पाएंगी वो suitcase आपको नीचे खीचेगा क्योंकि वो heavy है gravity उसको खीच रही है similarly आपका बच्चा जब पूरा बन जाता है 9 महीने का 36-37 weeks के around तब उसका सिर काफी बड़ा होता है as compared to उसकी body और उसके hips से चोटे से होते है एक normal बच्चा जो 9 months तक आता है उसका सिर उसके hips से बड़ा होता है जैसे जैसे वो बाहर निकल के बड़ा होता है देरे-देरे सिर छोटा हो जाता है hips वाला हिस्सा फैल जाता है यह सब को पता है कि हम लोग जो adults है हमारे सिर छोटा है hips बड़े है बट बच्चे में उल्टा होता है तो जादा तर बच्चे सिर नीचे करके ही आता है यानि कि सीधे होते है उल्टे क्यों होते है या तो उनके bumps वाला हिस्सा बड़ा हो गया यानि कि वहाँ पर को tumor आ गया जैसे कि बड़ा ही common sacrococcygenal teratoma है जो कि bumps में बनता है वहाँ पर इतना बड़ा tumor हो गया तो उसका जो सोनोग्राफी करी बच्चा उल्टा था जब मैंने सोनोग्राफी करी वो मेरे सामने सामने घूम गया सीधा हो गया फिर वापेस आडा हो गया तो बच्चा बहुत ज्यादा घूम रहा था उसका पानी ज्यादा था पेट में पानी ज्यादा होने की वज़े से प्लस पुजिशन फिक्स होनी चाहिए, जाद अतर मैंने बता है, हेड डाउन होता है, अब अगर वो 36-37 वीक्स पे ब्रीच हो गया, यानि कि उल्टा हो गया, तो फिर चांसिस कम है कि वो घूमे जा रहा है, जो पूरे टम घूमी रहा है, 37 वीक्स के बाद भी घूम रहा है, वो भ पेटे लेता रहेगा, लेता रहेगा, घूमता रहेगा, हिचकोलिया खाता रहेगा, ultimately वो कौड कहीं न कहीं या तो उसके हाथ पे, पैर पे गली में टाइट हो जाएगी, तो यह बड़ा ही रिस्की होता है, इसलिए पेशन्स को हम बोलते है, बच्चा कम घूमे तो भी आ या फिर मल्टिपल पेगनेंसी है, यानि कि पेट के अंदर दो बच्चे है, अब दो बच्चे होंगी, तो ओविसे साइस छोटा होगा, तो जो दो बच्चे होते हो, आपस में कॉम्पेटिशन में कोई सीधा, कोई उल्टा, कोई टिड़ा, कोई बाका इस तरह से चलता र करवा सकते हैं, और उससे में ओटी तयार रखते हैं, कि माल लो सेकेंड बच्चा फस गया, आदे घंटे बाद भी नहीं निकला, तो हाथो हाथ आपरेशन करके निकाल देंगे, जनरली सेकेंड बच्चे को कुछ होता नहीं है, क्योंकि छोटी-छोटे होते हैं बच्चे, बच्चे की सिर को फिक्स होना है, उसको पूरा आवल ने कवर कर लिया, तो बच्चे की बम्स वहां आके ब्याड़े आते हैं, तो प्लासंटा प्रीविया में उल्टा बच्चा होना है, पानी कम होना, अभी मैंने आपको पता है, पानी जादा होना, पानी जादा होने के विज़े से बच्चा फिक्स नहीं होता, घूमता रहता है, पानी कम होने के विज़े से बच्चा फस जाता है, अब क्या होता है, जब आपका बच्चा ठेरता है, तो आठ मैने तक जादा में टाइम लग रहा है क्योंकि 9 मंद्स अभी हुए ही नहीं है उसके पहले उसको दर्श चुरू हो गया तो जब प्री टर्म बच्चा डिलिवरी होती है तो ज्याद तरो उल्टाई होता है क्योंकि अभी वह पूरी तरह से फिक्स नहीं हुआ था अभी उसके सिर ने बड़ बार बार ब्रीच डिलिवरी होना जैसे कई बार मैंने देखा है कोई पेशेंट आईगी बोलेगी माडम पिशली बार सिजर इन हुआ था क्योंकि उल्टा बच्चा था इस बार बी उल्टा बच्चा है ऐसा क्यों हो रहा है इसका मतलब उसकी यूट्रस की शेप को बच्चे का जो ओवएड होता है जैसके आप इस फोटो में देख सकते हैं बच्चे को पूर आकार होता है नीचे से उपर बंस पूरी यूट्रस के अंदर फिट हो रहा चीए वो नहीं हो पा रहा है इस वज़े से बच्चा उल्टा होता है तो यह तो हो गया कारन अब गरब संसकार के एकसराइस आप कर सकते हैं कभी-कभी किसी-किसी केस में मिराकल हो जाता है गरब संसकार के वहेज मैं यूके में प्राक्टिस कर रही थी back in 2003 तब की बता रही हूँ तो मैंने काफी करें अब ये बैन हो चुका है हम बेसिकली बच्चे को बं से और सिर्ड से पकड़ के घुमाने की कोशिश करते हैं देरे देरे घुमाते हैं साथ में एक यूट्रस का रिलाक्सेंट इंजेक् ज्यादा होते थे तो ले दे के आपको ब्रीच बच्चे को घुमाने की कोश जरूत नहीं है उसको अपने आप घुमने दो थोड़ी बहुत कसरत कर लो योगा कर लो गर्ब संसकार कर लो हमारे साथ गर्ब संसकार करना है तो हमको WhatsApp करो 9358-54556 पर और इस पर हम आपको बता यानि की हरे रंग का पानी आना यानि बच्चे ने पेट में पौटी कर दी जिसमें बच्चे को खत्रा हो जाता है बट ब्रीच बच्चों में मिकोनियम बड़ा कॉमन है क्यूंकि उनके बंस नीचे होते उनका पौटी वाला एरिया होता है वो कही ना कहीं स्टुमिलेट ह र्वाट में बच्चे का पेट में मिकोनियम आ जाना या फिर फेटल हार्ट नीचे नीचे भाट मोशय होना यह कैरा और आट करेंगे कि बीच में नंपलिऊ से कभी कभी एसा होता है कि अंटाइग्णोज ब्रीच आते हैं हॉनकि आजके बहुत कम होता है पहले बहुत होता था जब लोग sonography टाइम से नहीं कराते थे और रात में एकदम से गाउं से बस आती थी वहां से कोई complicated case आता था तो बच्चे का पैर कभी बहार आये वाए नीचे से ऐसे जनरली cases में dead babies मिलते थे हम लोगों क्योंकि बच्चे का एक पैर बहार आ गया या ना होता है हमको delivery करानी पड़ती है तो इसमें हम doctors को techniques पता है कैसे करना है हाँ we can give it a try कभी-कभी यो फस भी जाता है पर उस समय क्या करें जब उस समय आप ऐसी condition में आओगे कि बच्चा बहारी आ रहा है और breach नीचे लटका हुए तो फिर क्या करेंगे ऐसी cases में या तो सिर्फ बच्चा है पेट में तो आपको बिल्कुल भी कोशिश नहीं करनी normal delivery कराने की आजकल एक एक दो दो बच्चे होते आठट दस बच्चे किसी को नहीं होते तो जब एक एक दो बच्चे होते सबको safe बच्चा चाहिए healthy बच्चा चाहिए जिसे दिमाग में कोई problem ना हो जो हर पाल गोटी मार के आता है बच्चा बाहर या फिर फ्रैंक ब्रीच होते है जो कि best होता है यानि कि बच्चे के दोनों टांगे ऐसे ऊपर की तरफ है तो इसका नीचे वाला बं वाला हिसा होता है चोटा से रह जाता है तो उसको हम बोलते है फ्रैंक ब्रीच और एक होता है presentation यानि कि बच्चे ने पालती मारती मारती एक पैर नीचे डाल दिया एक पैर नीचे डालती है विजयना के बाहर उसका पैर आ जाता है और वो सबसे डेडली होता है क्योंकि उसमें बच्चे को बचाना बहुत मुश्किल होता है तो ले देके आज की वीडियो में आपको कि उनको ब्रीच डिलिवरी करानी आती है के नी ओटी तयार है के नी जाता वेट नहीं करना ने तो सेकेंड बच्चे की डेथ हो सकती है तो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद कभी भी अपने डॉक्टर को रिक्वेस्ट ना करें कि ब्रीच डिलिवरी नॉमल कराए ठीक है वीडियो पसंद आये तो लाइक इन शेट जरू करिएगा सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मुझे आप फॉलो कर सकते हैं मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स पे इंस्टाग्राम सोनल.pariha.33 कंटीनूस इसमें रील जाती है और आपको क्वेशन का आंसर भी देते हैं फेस्बुक पे मैं लाइव जाती हूँ आस के और गानेकॉलेजिस मेरा पेट है उसको फॉलो करिए मेरी वेबसाइट है www.sonalpariha.com इसपे आप जाएए मेरे सारे प्रोफाइल्स है मैं क्या-क्या पढ़ा रही हूँ क्या-क्या करवा रही हूँ मेरा नंबर है वाटसेप क 9358-54556 है मेरे सेक्रेटरी का नंबर है आप इसपे वाटसेप करके मेरे से प्राइविट कंसल्टेशन बुक कर सकते हैं See you again with a new video